हरियाणा के मुख्यमंत्री मनोहर लाल ने युवाओं से आह्वान किया है कि वह कोविड उन्नीस महामारी के कारण उत्पन्न अनिश्चितताओं को अपने जीवन में उत्साह और जोश पर हावी न होने दें, बल्कि इस संकट के समय से उभरने के लिए स्थिति को एक अवसर में बदलना होगा और राष्ट्र निर्माण में अपना योगदान देना होगा। मुख्यमंत्री वीडियो कॉन्फ्रेंसिंग के माध्यम से कोविड उन्नीस चुनौती और अवसर थीम पर आयोजित वेबिनार मुख्यमंत्री के साथ मंथन में बोल रहे हैं। प्रतिभागियों ने कोविड उन्नीस से निपटने के लिए हरियाणा सरकार द्वारा किए जा रहे समर्पित प्रयासों की सराहना करते हुए कहा कि इन प्रयासों के परिणाम स्वरूप राज्य बेहतर स्थिति में है। प्रतिभागियों ने अपने सुझाव और प्रतिक्रियाएं भी दी और सरकार से इस कोरोना चुनौती को पार करने के लिए और अधिक अभिनव व मजबूत उपाय करने का आग्रह किया।
हरियाणा में भी मार्च में जब कोरोना आया उस समय तक हमारी तैयारी बिल्कुल नहीं थी, लेकिन जैसे ही आहट हुई हमने सब प्लानिंग उस हिसाब से की और सारा एडमिनिस्ट्रेशन, न केवल एडमिनिस्ट्रेशन बल्कि जो जो आह्वान किया समाज के सब लोग, संस्थाएं, वॉलंटियर्स सब लग गए कि इस कोरोना जैसी घातक बीमारी को कैसे इसकी लड़ाई लड़नी है। हमने उसकी प्लानिंग के आधार पर मैं यही कह सकता हूं कि जैसे सारे दुनिया में भारतवर्ष का काफ़ी एक अच्छा स्थान है इसके मुकाबला करने में, वैसे ही भारतवर्ष में भी जो प्रमुख प्रदेश हैं बड़े बड़े, उनके अंदर हरियाणा का भी एक अच्छा स्थान है उसको मुकाबला करने में। आज हमारा जो स्थान है टॉप में, अगर महाराष्ट्र की स्थिति खराब है तो हमारा ग्यारहवें स्थान के ऊपर ये सारी कोरोना की रिकवरी का विषय है या व्यवस्थाओं का विषय है, लॉजिस्टिक्स का विषय है, इसमें ग्यारहवां हमारा स्थान है। हम और इसको इम्प्रूव करना चाहते हैं। आज की डेट में चार हज़ार आठ सौ एक्टिव पेशेंट्स है हरियाणा में। इसमें जो स्पीड है अभी हमारी कोरोना टेस्टिंग की, वो टेस्टिंग लगभग दस हज़ार टेस्ट डेली हो रहे हैं। इस संख्या को और हम बढ़ाना चाहते हैं, कुछ लैब्स और खोलना चाहते हैं ताकि जितनी ज़्यादा टेस्टिंग हो उतना ही अगर कोरोना पॉजिटिव हैं भी सही तो उतना ही उनकी रिकवरी का से भी समय लगता है। हालांकि ये भी जानकारी मिल रही है जो लोग टेस्ट नहीं करा रहे हैं उनमें से भी पॉजिटिव हैं, तो एक बहुत बड़ी संख्या में अपने आप वो ठीक हो रहे हैं। एंटीबॉडीज़ का टेस्ट होने के बाद पता लग रहा है कि वो उनका कोरोना आकर के समाप्त भी हुआ। ये कुछ इस टाइप का एक जो रोग है, इस रोग में एक बार प्रभावित होने के बाद एपिडेमिक की बीमारी है, एक बार संक्रमण होने के बाद प्राय प्राय दस दिन में ग्यारह दिन में व्यक्ति ठीक हो जाता है। अगर एसिम्टोमेटिक है उसका पता भी नहीं लगता कि उसको कोई कोरोना हुआ कि नहीं हुआ। सिम्टोमेटिक जो पेशेंट्स हैं उनका अवश्य पता लगता है। उनका इलाज के लिए हम सारे काम, जितने भी हमारे सरकारी हॉस्पिटल्स हैं, मेडिकल कॉलेजेस हैं, प्राइवेट व्यवस्था है चिकित्सा की, डॉक्टर्स हैं, हॉस्पिटल्स हैं, वो सब इसमें लगे हैं। इसलिए हमें इस प्रकार की कोई चिंता करने की आवश्यकता नहीं है कि बीमारी अगर थोड़ा आगे बढ़ती भी है तो अभी हमारे कंट्रोल में है। हाँ, बहुत अधिक अगर इसके ऊपर कहीं आक्रमण का प्रभाव होता है उसमें हम सब मिलकर के उस व्यवस्था में से भी पार हो जाएंगे, ऐसा मुझे लगता है। इसलिए इस कोरोना के समय में भी जो चैलेंजेस थे उन चैलेंजेस को हमने पार किया है। वैसे तो कहा जाता है कि कोई भी जो चैलेंज आता है वो चैलेंज अपने साथ कुछ अपॉर्चुनिटीज़ भी लेके आता है। उस चैलेंज को अगर अपॉर्चुनिटीज़ को हमने एक प्रकार से पहचान लिया तो हम बहुत सी चीज़ों में आगे भी बढ़ सकते हैं। कुछ चीज़ें रुक जाती हैं, रुकी चीज़ों को हम आगे टेक्नोलॉजी के माध्यम से ले जा सकते हैं। हमारी पहले बहुत तरक्की हुई, उस तरक्की में बहुत से हमारे क्षेत्र थे जिनमें हमने तरक्की करनी थी। एक टेक्निक, एक हमारी तरक्की का जो एक साधन था कि टेक्नोलॉजिकल किस प्रकार से हम ज़्यादा चीज़ों को आगे बढ़ा सकते हैं, वो हमारा एक पार्ट होता था। लेकिन आज चूँकि व्यवस्थाएं ऐसी बन गई, हम दूर दूर बैठ करके भी उस टेक्नोलॉजी के आधार के ऊपर ही तरक्की कर रहे हैं। उस टेक्नोलॉजी का ही परिणाम है कि हम आज सारे देश और दुनिया में बैठे हुए आज हज़ार हज़ारों के जो लोग युवा साथी साथ जुड़े हैं। मानो मैं चंडीगढ़ बैठा हूँ, आप लोग पूरे प्रदेश में, देश में और दुनिया में सब बैठ करके आपस में चर्चा कर रहे हैं। ये उसी टेक्निक का ही एक प्रमाण है कि हम उसमें से प्रोग्रेस कर रहे हैं। तो टेक्निकल इस सारे सिस्टम से बहुत चीज़ों का सॉल्यूशन हुआ है। कोरोना के अंदर लोगों के रोज़गार छूट गए, जो मजदूर था, गरीब था, उसको आर्थिक तंगी आ गई। अब हमको उसको पैसा कैसे पहुंचाना? तो टेक्निकल सिस्टम्स का ही हमने लाभ उठाया और हमने ऐसे सब लोगों को ढूंढा और लोकल लेवल पर हमने कमेटियां बनाई। उन कमेटियों को कहा कि जिस जिस परिवार के अंदर आपको कठिनाई महसूस होती है, चाहे वो आर्थिक दृष्टि से, चाहे वो उसके खाने पीने की दृष्टि से, केवल आप जानकारी वहाँ से भेजिए, हम उसके सब प्रकार के सिस्टम यहीं बैठे हुए हमने सोलह लाख परिवारों को तीन हज़ार रुपये से लेके पाँच हज़ार रुपये तक महीने में उनको भेजा और भेज करके उनकी आर्थिक कठिनाइयाँ वो समाप्त हुई। ऐसे ही खाने के लिए राशन, हमारे सत्ताईस लाख परिवार ऐसे हैं जिनको राशन मिलता था, लेकिन इसके बाद भी बहुत लोगों ने कहा कि हमको राशन नहीं मिलता है। ऐसे सब लोगों का रजिस्ट्रेशन किया और सतासी हज़ार लोगों को हमने distress ration token D R T ये बना करके भेजे ताकि राशन की दुकान से जाकर के वो राशन लेकर के आ जाए। बहुत ऐसी संस्थाओं ने काम किया, बहुत से लोग वॉलंटियर बन करके आगे आए। हमने उन वॉलंटियर्स को भी रजिस्टर किया। सत्तर हज़ार से ऊपर लोग वो वॉलंटियर बन करके आए और इसमें काम करने के लिए अपनी इच्छा जताई। उसमें डॉक्टर्स भी थे, पैरामेडिक्स भी थे, उसके अंदर जिला एडमिनिस्ट्रेशन को सहयोग करने वाले लोग भी थे, ऐसे सब लोग, और हमने सबसे काम लिया। तो मेरा कहने का मतलब है कि ऐसे जो चुनौती के अवसर आए, इसमें हमने उसको किस प्रकार की अपॉर्चुनिटीज़ हमको आगे बढ़ने के लिए मिल सकती हैं, वो सब हमने किया। हमने प्रोक्योरमेंट किसानों की, उसमें भी काम अच्छी प्रकार से किया और किसान आज प्रसन्न है हमारा कि कोरोना के पेड़ में किसी प्रकार का कोई खतरा ये अगर था तो उसको भांपते हुए, देखते हुए व्यवस्थाएं ऐसी बनाई कि बहुत अच्छे प्रकार से हमारी प्रोक्योरमेंट भी हो गई।
ताज़ा अपडेट्स व बड़ी खबरों के लिए सब्सक्राइब करें Arth Parkash T V और बेल आइकन दबाना ना भूलें।